हेलो गाइज, तो आज की वीडियो में हम करेंगे JB Gupta का सॉल्यूशन। ठीक है, इसमें करेंगे इलेक्ट्रिकल ट्रांसफार्मर के क्वेश्चन नंबर 216 से लेके 230 तक। तो इससे पहले देखो 1 से लेके 215 तक क्वेश्चंस मैं आपको ऑलरेडी करवा चुका हूँ, उसकी आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हो। ठीक है, सो चलिए स्टार्ट करते हैं। In the statement in star delta transformer there exist a phase difference. ठीक है, एक फेज डिफरेंस एग्जिस्ट करता है स्टार डेल्टा के बीच में ऑफ एक्स। वो बोल रहा है वो फेज डिफरेंस कितना है आपका, एक्स है। ठीक है, between the corresponding phases of primary and secondary. ठीक है, X and Y stands respectively for. अब देखो इसने क्या बोला कि आपका कोई स्टार डेल्टा कनेक्शन है। ठीक है, इसने बोला स्टार डेल्टा, तो चलिए स्टार डेल्टा लिखते हैं, स्टार देन सेकेंडरी आपका डेल्टा। अब हमें पता है कि स्टार डेल्टा में सिर्फ दो एंगल ही हमने पढ़े अभी तक, तो या तो थर्टी डिग्री लैग होता है वो, ठीक है, या फिर थर्टी डिग्री लीड होता है। तो इसने बोला कि एक फेज डिफरेंस एग्जिस्ट करता है, जिसको इसने बोल दिया कि वो फेज डिफरेंस कितना एक्स है। तो यहाँ से तो मैं पता चल गया कि फेज डिफरेंस जो एक्स है वो तो आपका थर्टी डिग्री होगा, ये चीज़ क्लियर है। अब दूसरी इसने पूछी कि ये जो फेज डिफरेंस है ये आपका किसी पर्टिकुलर क्वांटिटी के बीच में तो एग्जिस्ट करता होगा, तो उसने बोल दिया वो क्वांटिटी आपकी है वाई। तो ज़रा ये बताइए कि वाई क्वांटिटी क्या होगी। तो मैंने आपको बताया भी था कि जो फेज डिफरेंस आपको दे रखा होता है, ठीक है, जैसे मैंने ग्रुपिंग आपको समझाई थी, ग्रुप वन ग्रुप टू वैसे, ठीक है, तो मैंने बोला था वहाँ पे कि जो ये एंगल होता है ये आपका एंगल होता है बिटवीन लाइन वोल्टेज। ठीक है, जो भी आपका प्राइमरी का लाइन वोल्टेज है और जो भी सेकेंडरी का लाइन वोल्टेज है, उन दोनों के बीच में जो एंगल होता है वो ये एंगल रिप्रेजेंट करता है। ठीक है, तो यहाँ से मैं क्या पता चला कि वाई की क्या होगा आपका, वाई आपका होगा वोल्टेज। ठीक है, because ये एंगल आपका वोल्टेज के बीच में होता है, यानी सी ऑप्शन आपका correct answer. Two single phase transformer with turns ratio one and two. इसका मतलब क्या, देखो एक ये रहा ट्रांसफार्मर, एक ये रहा ट्रांसफार्मर। पहला इसने टर्न्स रेशियो वन दिया ना, इसका मतलब है ये वन रेशियो वन, ठीक है, ऊपर वाले के लिए, और नीचे के लिए इसने क्या दिया टू, यानी कि वन रेशियो टू। क्लियर। फिर आगे क्या बोला, respectively are connected to a three phase supply on the primary side as shown in the figure, the volt meter V two will read. आपको बताना है कि वोल्ट मीटर we to क्या रीड करेगा। क्लियर है चीज़। तो जरा समझिए, इसने थ्री फेज सप्लाई की बात की है, तो हमें पता है, देखो यहाँ पे कोई सीक्वेंस नहीं दे रखी ना, तो हम सिंपली सीक्वेंस क्या लेके चलेंगे, पॉजिटिव सीक्वेंस, यानी ए बी सी। ठीक है, तो हमें पता है कि अगर पहला फेज आपका ये है ए फेज, ठीक है, तो दूसरा फेज आपका क्या करेगा, इससे 120 डिग्री लैग करेगा। तो ये मेरा हो गया दूसरा फेज, 120 डिग्री लैग कर दिया। ठीक है, तो जो तीसरा फेज होगा वो 120 डिग्री लीड करेगा। ठीक है, तो ये मेरा तीसरा फेज हो गया। यहाँ तो कोई डाउट नहीं आपको। अब देखो अगर मैं वोल्टेज लिखता हूँ इस फेजर डायग्राम के अकॉर्डिंग, देखो वी ए बी, ठीक है, जो ए बी फेज होगा वो मेरा होगा हंड्रेड वोल्ट, ठीक है, because दे भी रखा है इसने, कोई दिक्कत नहीं है, तो ये आपका रेफरेंस हो गया ना एक तरह से। ठीक है, तो वी ए बी हो गया मेरा। देन आपका क्या आएगा, वी बी सी, बिकॉज हम पॉजिटिव सीक्वेंस की बात कर रहे हैं। ठीक है, ये आपका कितना हो जाएगा, वन ट्वेंटी डिग्री लैग करेगा, तो ये 120 डिग्री लैग का मतलब हमेशा नेगेटिव होता है ना, देन वी सी ए, ठीक है, ये आपका क्या करेगा, 120 डिग्री लीड करेगा, तो प्लस के 120 डिग्री। तो मैं जो थ्री फेज सप्लाई दी थी उसके अकॉर्डिंग हमने सारे वोल्टेज वगैरह तो लिख लिए, क्लियर है। अब जब आप ट्रांसफार्मर की बात करते हो तो उसमें 180 डिग्री का फेज शिफ्ट होता है, आपको पता हो तो, तो आपने फेजर डायग्राम पढ़ा होगा, तो आप क्या करते हो, अगर आप ई वन यहाँ पे बनाते हो तो ई टू आपका कहाँ बनता है, नीचे की तरफ बनता है, ठीक है, फेजर डायग्राम पढ़ा होगा। तो टोटल फेज शिफ्ट कितना होता है आपका, 180 डिग्री का फेज शिफ्ट होता है। ये चीज़ क्लियर है आपकी? तो जरा समझिए, यहाँ पे वन रेशियो वन है, ठीक है, यानी जो आपका प्राइमरी में वोल्टेज होगा वही सेकेंडरी में वोल्टेज होगा, बिकॉज रेशियो क्या है, वन रेशियो वन, ठीक है। तो इसने बोला कि 120 डिग्री का फेज शिफ्ट होगा, तो यहाँ पे अगर ये 100 एंगल जीरो है तो यहाँ पे ये वोल्टेज कितना हो गया, ये तो मैग्नीट्यूड तो 100 ही रहेगा बिकॉज वन रेशियो वन है, ठीक है। एंगल यहाँ पे आपका कितना हो जाएगा, 180 डिग्री का फेज शिफ्ट, ये 180 डिग्री। ये चीज़ आपकी क्लियर है। अब जरा यहाँ पे आइए, ठीक है, ये क्या है वी बी सी, तो वी बी सी हमें कितना मिला, देखो 100 वोल्ट, 100, ठीक है, और एंगल माइनस के 120 डिग्री। ये तो चीज़ क्लियर है। इसका ट्रांसफॉर्मेशन या फिर टर्न्स रेशियो क्या है आपका, वन रेशियो टू, यानी कि अगर यहाँ पे 100 वोल्ट है तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, 200 वोल्ट, ठीक है, बिकॉज रेशियो दे रखा है ना। और एंगल कितना हो जाएगा, देखो 120 तो पहले से ही है ही है, ठीक है, प्लस 180 डिग्री फेज शिफ्ट भी तो होगा, प्लस का 180 डिग्री। यहाँ तक क्लियर है आपका? तो जरा समझिए इसको, मेरे को ये वी टू वोल्टेज निकालना है, ठीक है, जो इस टर्मिनल पे, क्लियर है चीज़। देखो यहाँ से आपका वी टू वोल्टेज क्या हो गया, वी टू इक्वल्स टू, देखो सिंपली सीरीज एडिशन है, ठीक है, सीरीज में वोल्टेज सिंपली ऐड हो जाएंगे, ये हो गया देखो 180 डिग्री प्लस ये आपका 200, एंगल यहाँ पे कितना हो जाएगा, प्लस का 60 डिग्री, ठीक है, because minus one twenty plus one eighty है ना। देखो यहाँ से वी टू हमें मिल जाएगा, ये आपका देखो 100, ठीक है, ये क्या आपकी पोलर फॉर्म है, तो आपको रेक्टेंगुलर फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा। 180 degree plus J sine 180 degree, ठीक है, सिंपल है, प्लस 200 टेम ब्रैकेट, यहाँ पे हो जाएगा देखो cos 60 degree plus J sine 60 degree, clear इतना। अब यहाँ से देखो मेरे को वी टू तो क्या मिल जाएगा, माइनस का 100, और कॉस वन एट्टी क्या होता है, माइनस का 1, और साइन वन एट्टी जीरो, ये हो गया माइनस का 100 प्लस यहाँ पे हो जाएगा देखो 200 into one by two, because cos sixty one by two होता है, प्लस यहाँ पे हो जाएगा देखो 200 इंटू ये आपका देखो जे साइन सिक्सटी है ना, ये हो जाएगा आपका J root three by two, because sine sixty कितना होता है, रूट थ्री बाई टू, ठीक है। तो यहाँ से देखो ये कट जाएगा 100 टाइम्स, ठीक है, ये माइनस का 100 ये प्लस का 100 ओवरऑल कैंसिल आउट हो जाएगा। तो यहाँ से मेरे को वी टू मिलेगा देखो J हंड्रेड रूट थ्री। क्लियर है चीज़? तो देखो अगर मैं इसको रूट थ्री को मल्टीप्लाई करूँगा तो ये मेरे को मिलेगा वन सेवेंटी थ्री, ठीक है, पॉइंट टू जीरो फाइव। और देखो यहाँ पे क्या प्लस का जे, तो अगर मैं एंगल को लिखना चाहूँ तो कैसे लिखूंगा इसको, प्लस के नाइन्टी डिग्री, तो जे का मतलब प्लस के नाइन्टी डिग्री होता है ना। तो अगर देखो आपको मैग्नीट्यूड पूछा है क्वेश्चन में वी टू का, तो आंसर क्या हो गया one seventy three point two zero five volt. तो देखो ये रहा आपका वन सेवेंटी थ्री वोल्ट, ठीक है, तो आपका आंसर क्या होगा बी ऑप्शन। अगर एंगल भी साथ में पूछ लेता तो क्या हो जाता, प्लस के नाइन्टी डिग्री। ये चीज़ क्लियर है आपकी? तो देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं। The diagram given below shows the connection of four wire delta bank for obtaining a three phase four wire distribution system. The secondary voltage between the terminals are as indicated. ठीक है, सेकेंडरी साइड के हमें वोल्टेज वगैरह सब दे रखे हैं आपके फिगर में। What is the voltage between terminal B and D in the above system which the primary side is energize from an appropriate symmetrical three phase system. ठीक है, प्राइमरी को हमने एकदम three phase system, symmetrical three phase system से हमें एनर्जाइज किया है, तो मैं यहाँ पे वी बी डी वोल्टेज बताना है। ठीक है, बी आपका ये हो गया एंड डी आपका ये पॉइंट हो गया। ठीक है, इन दोनों के बीच में क्या वोल्टेज होगा ये हमें बताना है। यहाँ तक आपका क्लियर है? तो देखो सिंस पहले फेज सीक्वेंस देखते क्या है, तो देखो फेज सीक्वेंस क्या आएगी, पहले ए फेज, फिर सी फेज, फिर बी फेज। हमारी फेज सीक्वेंस तो हो गई ए सी बी, ये चीज़ क्लियर है। इस फेज सीक्वेंस के लिए अगर मेरे को वोल्टेज लिखना है, मैं सिंपली कैसे लिखूंगा, देखो V A C equals to, ये हो गया मेरा रेफरेंस, ठीक है, तो वोल्टेज इसने टू थर्टी वोल्ट दिया है, ठीक है, ये आपका जीरो डिग्री रेफरेंस। तो सेकंड हो जाएगा V C B, V C B क्या करेगा, सिंपली वन ट्वेंटी डिग्री आपका लैग करेगा, तो माइनस का वन ट्वेंटी डिग्री, ठीक है। देन आपका वी बी ए, तो वी बी ए क्या होगा, वन ट्वेंटी डिग्री लीड करेगा, ठीक है, तो ये हो जाएगा प्लस के वन ट्वेंटी डिग्री, तो ये हो गया प्लस के वन ट्वेंटी डिग्री। यहाँ तक आपका क्लियर है। अब देखो सिंस अगर ऐसे देखें सिंपली जो टर्न्स रेशियो है, ठीक है, कुछ भी नहीं दिया तो हम सिंपली अज्यूम करके चलते कि वन रेशियो वन है, ठीक है, यानी जो प्राइमरी में होगा वो का वोल्टेज सेकेंडरी में होगा। ये चीज़ क्लियर है आपकी? जो देखिए ये सेम जो वैल्यू है कैपिटल ए सी, ठीक है, प्राइमरी की, ये आपकी किसकी इक्वल होगी, सेकेंडरी वोल्टेज, यानी जो भी सेकेंडरी ए सी फेज में होगा वही प्राइमरी फेज के इक्वल होगा, ठीक है। वैसे देखो ये आपका सेकेंडरी, ठीक है, एंड ये आपका सेकेंडरी साइड में वी बी ए, क्लियर है। तो अगर इसका मैं फेज फेजर बनाता हूँ तो कुछ इस टाइप का तो बनेगा फेजर, पहले रेफरेंस यानी वी ए सी, ठीक है, then one twenty degree lag करना है मेरे को वी सी बी को, देन वन ट्वेंटी डिग्री मेरे को लीड करना है वी बी ए को। यहाँ तक आपका क्लियर है कॉन्सेप्ट। अब ज़रा देखिए ये जो सेकेंडरी डेल्टा हमें दे रखा है, ठीक है, इसका अगर मैं फेजर बनाता हूँ तो कैसा बनेगा, देखो सिंपली ये आपका फेजर बन गया ए सी फेज का, ठीक है। ये मेरा ए है, ये आपका सी है। तो देखो सिंपली हम यहाँ पे क्या हमारे पास वी ए सी दे रखा है, तो वी ए सी का मतलब क्या होता है आपका, तो अगर आप निकालते हो नॉर्मली तो कैसे निकालते हो, V A minus V C करके निकालते हो, ऐसे निकालते हो। तो यहाँ से आपको क्या पता चला कि वी ए बड़ा है वी सी से, ठीक है। तो आपका एरो कहाँ बनेगा, ए की तरफ बनेगा, ठीक है। सी बड़ा होता तो सी की तरफ बनता। ये चीज़ क्लियर है आपकी। अब वैसे ही देखो यहाँ पे क्या है ए बी फेज, तो ये आपका बन जाएगा ए बी, ठीक है। यहाँ पे देखो ए बी में कौन सा बड़ा आपका, बी वाला बड़ा है, ठीक है। तो एरो किस तरफ बनेगा, बी की तरफ। ये चीज़ क्लियर है आपकी। अब वैसे देखो ये वाला एक और बन जाएगा आपका, तो देखो डेल्टा सेकेंडरी साइड जो डेल्टा है उसका मैं फेजर बना रहा हूँ, ठीक है। यहाँ पे देखो आपका क्या आ गया, ये आपका बी था तो बी सी है, ठीक है। अब यहाँ पे बड़ा कौन सा है, देखो सी वाला बड़ा है, तो ये आपका इधर एरो बन जाएगा। यहाँ तक क्लियर है। अब हमें पता है कि इसने बोल दिया कि ये पॉइंट आपका क्या है, डी पॉइंट है, और ये पॉइंट आपका इसने बी पॉइंट ये रहा, ठीक है। तो मेरे को क्या निकालना है, यही तो चीज़ निकालनी है, ठीक है। वी बी डी निकालना है, ये तो निकालने को बोला है, क्लियर है। तो जरा देखो अगर सिर्फ मैग्नीट्यूड निकालने को बोला है कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, एक मिनट में निकल जाएगा। बट अगर एंगल साथ में पूछ ले तो क्या कर लोगे आप, ठीक है। तो एंगल भी आपको निकालना आना चाहिए। देखो उसके लिए सिंपली क्या करेंगे, ये आपका हो गया एंगल कोई, ठीक है, और ये आपका V B D voltage, clear है। जो डॉटेड लाइन है ये वी बी डी को रिप्रेजेंट करती है। तो देखो हमें पता है कि ये जो वोल्टेज है ये आपका कितना है, हंड्रेड एंड फिफ्टीन, ठीक है, और जो ये वाला वोल्टेज है ये इतना, ठीक है, ये हमें पता है कितना दे दिया इसने, टू थर्टी वोल्ट, ठीक है, बिकॉज सारी साइड कितनी है, टू थर्टी वोल्ट है ना, सेकेंडरी में देख सकते हो, ये भी टू थर्टी है, ठीक है, ये भी टू थर्टी है, देन ये भी आपकी टू थर्टी है, जिसको हमने एकदम बीच में से स्प्लिट किया है वन हंड्रेड फिफ्टीन एंड one hundred fifteen में, क्लियर है। अगर यहाँ पे देखो मेरे को सिर्फ मैग्नीट्यूड निकालना है तो इजीली निकाल सकता हूँ। तो देखो मैग्नीट्यूड के लिए तो मैं सिंपली पाइथागोरस थ्योरम लगा सकता हूँ। देखो देखो यहाँ पे हाइपोटेनियस ही हो गई, परपेंडिकुलर ये हो गया, और ये मेरा बेस हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे अगर मैं सिंपल मैग्नीट्यूड निकालता हूँ तो देखो क्या हो जाएगा, टू थर्टी का स्क्वायर, ठीक है, इक्वल्स टू वन फिफ्टीन का स्क्वायर प्लस बी डी का, ठीक है। यहाँ से सिंपली बी डी का अगर मैं मैग्नीट्यूड निकाल भी देता हूँ, ठीक है, बी डी का, तो ये मेरे को मिल जाएगा यहाँ पे, ये आएगा आपका one ninety nine point one eight, ठीक है। और अगर इसको ऑप्शन के अकॉर्डिंग लिखते हैं तो ये आपका होता है hundred and fifteen into root three, ठीक है। ये आपका आंसर इसके अकॉर्डिंग सी ऑप्शन हो जाएगा, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो देखो मैग्नीट्यूड तो आप ऐसा ईजिली निकाल सकते हो, बट मैंने बोल दिया कि ये एंगल बताइए कि जो वी बी डी वोल्टेज है इसके साथ आपका जो एंगल बनेगा वो एंगल क्या बनेगा, तो वो आप कैसे निकालोगे, ठीक है, वो भी तो आपको आना चाहिए। तो यहाँ पे देख के बता सकते हो सिंपली, अगर मैं वी बी डी वोल्टेज, ठीक है। एंगल मतलब क्या होगा, सिंपली फेजर लेके चलेंगे। तो V D B V B D की वैल्यू क्या होगी, देखो पहले मैं चलूँगा वी बी से ए तक, ठीक है, फेजर वाला सम प्लस उसके बाद मैं चलूँगा ए से डी तक फेजर। ये चीज़ क्लियर है। अब मेरे को ये तो पता है कि जो ये वाला वोल्टेज है, ठीक है, यानी कि वी बी ए वाला वोल्टेज का फेजर मेरे को पता है कितना, प्लस के वन ट्वेंटी डिग्री। तो यहाँ से मैं सिंपली अगर वैल्यू लिखूँ वी बी डी की, ठीक है, फेजर, तो ये मेरा कितना आएगा टू थर्टी वोल्ट, देन एंगल आ जाएगा प्लस के एक सौ बीस डिग्री। क्लियर है। अब मेरे को ये पता है जो वी ए डी है ये वाला का वोल्टेज यानी मैग्नीट्यूड तो है हंड्रेड एंड फिफ्टीन डिग्री, एंगल में आपको डाउट हो रहा होगा क्या लिखेंगे। अब जरा देखिए जो वी ए डी है ये किससे बना है, वी ए सी का ही तो एक पार्ट है, यानी कुछ यहीं पे कहीं पे बनेगा आपका वी ए डी, यानी दोनों होंगे तो सेम फेज में, यानी कि जो भी वी ए सी का एंगल है वही आपका वी ए डी का एंगल होगा। तो वी ए सी का कितना एंगल है, जीरो डिग्री, तो वी ए डी का भी एंगल कितना होगा, जीरो डिग्री, समझे। तो यहाँ से जब आप वैल्यू निकालते हो वी बी डी वोल्टेज की, ठीक है, सिंपल देखो ये क्या है, पोलर फॉर्म है, इसको रेक्टेंगुलर फॉर्म में कन्वर्ट करो तो ये आपको मिलता है hundred and ninety nine point one eight, ठीक है, और एंगल यहाँ पे आपको मिल जाता है नाइन्टी डिग्री। तो देखो मैग्नीट्यूड तो देखो सेम ही आना है दोनों चीज़ों से, चाहे ऐसे करो या ऐसे करो, बट यहाँ पे आपका एंगल आप नहीं समझ पाते, ठीक है। तो एंगल यहाँ पे क्या आएगा नाइन्टी डिग्री, तो एंगल पूछ लिया तो एंगल निकाल लेते हैं। ये चीज़ क्लियर है आपकी। तो इसके अकॉर्डिंग आपका आंसर क्या हो जाएगा hundred and fifteen into root three, और एंगल पूछा होता तो नाइन्टी डिग्री, यानी सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है। तो देखो आपका अगला क्वेश्चन है, a three phase transformer having zero sequence impedance Z naught has zero sequence network as represented in the figure. हमें एक देखो एक नेटवर्क दे रखा है, ये कौन सा नेटवर्क है, जीरो सीक्वेंस नेटवर्क। The connection of its winding are, हमें इस जीरो सीक्वेंस नेटवर्क को देख के ट्रांसफार्मर के कनेक्शन बताना है, यानी प्राइमरी क्या होगा कनेक्शन और सेकेंडरी का कनेक्शन क्या होगा ये बताना है, ठीक है। तो सिंपली देखो जो जीरो सीक्वेंस नेटवर्क होता है, देखो जीरो सीक्वेंस नेटवर्क कुछ इस टाइप का होता है। देखो यहाँ पे एक स्विच होता है, ठीक है, देन यहाँ पे एक स्विच होता है, ये ऐसे कर लेते हैं, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या बोला, ये जीरो सीक्वेंस नेटवर्क बना रहे, तो यहाँ पे ये आ जाता है आपका जीरो सीक्वेंस इम्पेडेंस, ठीक है, तो जेड नॉट लिखते हैं। देन अगेन यहाँ पे एक और स्विच आ जाता है, ठीक है, देन यहाँ पे एक स्विच आ जाता है। यहाँ तक आपका क्लियर है। अब देखो ट्रांसफार्मर में दो वाइंडिंग होती है, प्राइमरी और सेकेंडरी, क्लियर है। तो प्राइमरी किसी ना किसी कनेक्शन से बनी हुई होगी, सेकेंडरी भी किसी ना किसी कनेक्शन से बनी होगी। कनेक्शन बहुत तरह के होते हैं, स्टार डेल्टा, ठीक है, स्टार ग्राउंडेड वगैरह। तो देखो मैं इतना समझ गए कि ये जो लेफ्ट साइड के दो स्विच है ये आपकी प्राइमरी साइड के हैं, ठीक है, और जो इस डॉटेड साइड लाइन के राइट साइड वाले सेकेंडरी साइड के, क्लियर है। तो ये वाला स्विच कब क्लोज होगा, जब ये कनेक्शन अगर स्टार विद ग्राउंडेड हो। ये वाला कब होगा, जब डेल्टा हो। सिमिलरली सेकेंडरी साइड में ये जब डेल्टा हो तब क्लोज होगा, और ये जब स्टार विथ ग्राउंड हो तब ये क्लोज होगा। यहाँ तक आपका क्लियर है। अब देखो जैसे मैं कुछ एग्जांपल लेता हूँ आपके, ठीक है, क्वेश्चन तो आप सीख लोगे, ठीक है, ये तो ईजीली हो जाएगा, बस कुछ चीज़ ही सीख लो। अब देखो जैसे मैंने बोल दिया आपके पास एक ट्रांसफार्मर है, उसकी प्राइमरी का कनेक्शन है स्टार विथ ग्राउंडेड, ठीक है, और सेकेंडरी का भी उसका कनेक्शन है स्टार विथ ग्राउंडेड। तो अब जरा मेरे को बताइए इसका जीरो सीक्वेंस नेटवर्क कैसा होगा, ये चीज़ क्लियर है। तो देखो ये जो मैंने आपको नेटवर्क बनाया, ठीक है, ये वाला, इसमें जहाँ जहाँ पे ऐसा कनेक्शन दिखे वो स्विच को क्लोज कर दीजिए, बस इतना ईजी है। तो देखो ये मैंने क्लोज कर लिया, ठीक है, जेड नॉट को ऐसा का ऐसा, देन यहाँ पे एक और मेरे को ऐसा दिख रहा है, ठीक है, इसको भी मैंने क्लोज कर दिया। बाकी सारे क्या करूँगा, ओपन रखूँगा, ठीक है, या तो ऐसे आप बना के ओपन रख दो या फिर बनाओ मत, ठीक है, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो ये मेरा बन गया इस कनेक्शन के लिए सीक्वेंस नेटवर्क, क्लियर है चीज़। अब देखो एक आपका क्वेश्चन आता है कुछ इस टाइप का, स्टार देन ग्राउंडेड तो होता है बट किसी पर्टिकुलर रिएक्टेंस के थ्रू वो ग्राउंडेड होता है, ठीक है, और जो सेकंड कनेक्शन ले लेते हैं इस बार डेल्टा ले लेते हैं, इसका मेरे को नेटवर्क बनाया तो कैसा बनेगा। देखो फर्स्ट तो देखो स्टार विद ग्राउंडेड तो है ही है, ये तो ग्राउंड हो गई, ठीक है, यानी पहला वाला स्विच तो क्लोज हो गई। आगे क्या हो जाएगा आपका डेल्टा ये ओपन, ठीक है, देन यहाँ पे देखो जो रिएक्टेंस आएगा वो आ जाएगा थ्री टाइम्स ऑफ एक्सएन, जो भी यहाँ पे एक्सएन दिया उसकी तीन गुना वैल्यू हो जाएगी, ठीक है। देन ये आपका Z naught zero sequence impedance. अब जरा देखिए सेकेंडरी का कनेक्शन कौन सा है, डेल्टा, तो डेल्टा में ये वाला स्विच क्लोज होता है अपना, तो इसको हमने क्लोज कर दिया, ठीक है, अगर इसको क्लोज कर दिया तो ये वाला आपका ओपन रहेगा, क्लियर है चीज़। तो देखो जैसे पहला क्वेश्चन ये दिया है, इसमें देखो यहाँ पे डेल्टा ओपन है ना, ठीक है, यानी डेल्टा कनेक्शन नहीं है, तो प्राइमरी कनेक्शन कौन सा हो सकता है, स्टार विथ ग्राउंडेड, ये हो सकता है। सेकेंडरी में इसने देखो इसको क्लोज कर दिया, ये लाइन क्लोज कर दी, यानी सेकेंडरी कनेक्शन तो क्या हो गया, डेल्टा। आपका इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा, स्टार विथ ग्राउंडेड, ठीक है, और आपका डेल्टा। तो देखो star with grounded neutral and delta, ये ऑप्शन आपका इसके लिए करेक्ट आंसर। अब देखो जो अगला क्वेश्चन है टू ट्वेंटी, इसमें देखो यहाँ पे ये डेल्टा तो दे नहीं रखा, ठीक है, ओपन है ना ये वाला, तो पहला प्राइमरी का कनेक्शन तो हमें पता चल गया स्टार विद ग्राउंडेड, क्लियर है। दूसरा देखो इसने इसको क्लोज किया, यानी यहाँ पे तो डेल्टा होता है ना, ठीक है, तो यानी दूसरा कनेक्शन क्या होगा, डेल्टा। तो इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा?
ये आपका हो गया बी ऑप्शन, ठीक है, दोनों सेम ही है। तो देखो अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। तो star delta transformer shown above is excited on the star side with balance four wire three phase sinusoidal voltage supply of rated magnitude. The transformer is in the no load condition, ठीक है, आपको ये कनेक्शंस दे दिए, ठीक है, स्टार डेल्टा कनेक्शन। अब इसमें देखो क्या बोला पहला question, with both S one and S two open the core flux waveform will be. आपका एस वन और एस टू दोनों स्विच को अगर ओपन रखे तो जो कोर फ्लक्स आपका होगा उसकी वेवफॉर्म कैसी होगी, ठीक है, ये हमें पूछा है। तो देखो आपका जो ये बेसिकली हार्मोनिक टॉपिक से क्वेश्चन है, ठीक है, ये वाले। तो देखो हार्मोनिक्स में अगर सिंपल मैं आपको बताऊँ, ठीक है, उसका जो बेसिकली क्रक्स है, ठीक है, जो मेन मेन चीज़ है वो आपको मैं सीधा बता देता हूँ, आप अगर वो भी याद रख देते हो तो आपके क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है, हार्मोनिक से रिलेटेड। देखो तीन टाइप के कनेक्शन है, स्टार, स्टार विद ग्राउंड और डेल्टा, ठीक है। अब देखो एक आपको पूछा जाता है हमेशा, ठीक है, थर्ड हार्मोनिक, ये आई I three लिख रहा हूँ, इसका मतलब क्या है, ये थर्ड हार्मोनिक करंट, ठीक है। वैसे देखो अगर मैं फाइव थ्री लिखता हूँ तो क्या होगा, थर्ड हार्मोनिक फ्लक्स, ठीक है, थर्ड हार्मोनिक कोर फ्लक्स। अब देखो यहाँ पे ये जो थर्ड हार्मोनिक करंट है, ठीक है, ये सिर्फ आपका तब एग्जिस्ट करता है, ठीक है, जब कोई या तो ग्राउंड हो, ठीक है, आपका जो कनेक्शन हो उसमें या तो ग्राउंड हो या फिर कोई क्लोज पाथ हो, ठीक है, क्लोज पाथ हो। अगर ये दोनों कंडीशन वहाँ पे हो गई ना आपके कनेक्शन में, तो वहाँ पे थर्ड हार्मोनिक करंट एग्जिस्ट करेगा। ये चीज़ आपकी क्लियर है। अब देखो जब स्टार कनेक्शन की बात करते हो तो उसमें आपके थर्ड हार्मोनिक करंट होते हैं वो प्रेजेंट नहीं होते, ठीक है, तो क्या लिखा मैंने, एबसेंट, ठीक है। जब स्टार विद ग्राउंडेड की बात करते हो तो इसमें आपके थर्ड हार्मोनिक करंट प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, और इनका नेचर होता है पीकी, ठीक है। ये सब मैं पीकी कैसा होता है ये सब मैं आपको क्वेश्चन नंबर 206 में बता चुका हूँ, आप वो क्वेश्चन देख सकते हो, ठीक है। डेल्टा में सिंस देखो डेल्टा क्या हो गया, क्लोज पाथ हो गया ना, ठीक है, तो क्लोज पाथ है तो ऑब्वियस बात है उसमें हार्मोनिक होंगे। बट इसमें देखो एक होता है फेज करंट, एक होता है लाइन करंट। तो फेज करंट में आपका हार्मोनिक्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। हार्मोनिक कौन से वाले हार्मोनिक, थर्ड हार्मोनिक करंट के, ठीक है ना, फ्लक्स की अभी बात नहीं कर रहे, और लाइन करंट में एबसेंट रहते हैं। यहाँ तक आपको क्लियर है। अब देखो जब थर्ड हार्मोनिक कोर फ्लक्स, ठीक है, जो फ्लक्स के जो थर्ड हार्मोनिक होंगे उसमें देखो क्या रहता है, सिंपली अगर सिंपल स्टार कनेक्शन है तो प्रेजेंट होंगे, ठीक है, बट ठीक है सिर्फ जो फाइव लिम्ब कंस्ट्रक्शन है मैंने आपको समझा रखा है, एक होता है थ्री लिम्ब, एक होता है फाइव लिम्ब, ठीक है, तो फाइव लिम्ब वाला जो कंस्ट्रक्शन है उसमें आपके थर्ड हार्मोनिक प्रेजेंट होते हैं। क्लियर है चीज़। अब देखो स्टार विद ग्राउंडेड, इसमें आपके एबसेंट रहते हैं, ठीक है, third harmonic of core flux present नहीं रहते हैं। क्लियर है यहाँ तक। अब देखो जो डेल्टा है इसमें आपके ठीक, बस ये तीन चीज़ें अभी आप अगर याद रख लेते हो तो आपके हार्मोनिक के क्वेश्चंस ज़्यादातर क्वेश्चंस हो जाएंगे आपके। ये चीज़ क्लियर है आपकी। अब जरा देखते हैं देखो इसने बोला इस स्विच को S1 और S2 को ओपन कर दिया, तो ये ओपन है, तो पहला कनेक्शन आपका किस तरह हो गया, सिंपल एक स्टार हो गया, तो क्लियर है। सेकेंडरी में तो देखो S2 को हमने ओपन रखा है, ओपन रखा है तो यहाँ पे कहीं पे भी ना तो कोई क्लोज लूप बन रहा है ना कोई ग्राउंड हो रहा है, ये चीज़ क्लियर है सेकेंडरी में। तो हमें ये तो पता चल गया कि ना तो आपके प्राइमरी में कोई थर्ड जो थर्ड हार्मोनिक होते हैं, ठीक है, थर्ड हार्मोनिक ऑफ करंट, ठीक है, या फिर थर्ड हार्मोनिक ऑफ फ्लक्स, ना तो प्राइमरी में प्रेजेंट होंगे ना फिर सेकेंडरी में प्रेजेंट होंगे। ये चीज़ क्लियर है आपकी। सिंस इसने क्या बोला है कि हमें क्या बताना है, कोर फ्लक्स की वेवफॉर्म बतानी है, ठीक है, कोर फ्लक्स की बतानी है। तो हमें ये तो पता चल गया कि कोई भी हार्मोनिक नहीं है, यानी कि नो थर्ड हार्मोनिक। हम हमेशा थर्ड हार्मोनिक की बात ही क्यों करते हैं, बिकॉज ये आपका सबसे डोमिनेंट होता है, ठीक है। अगर देखो कोई भी थर्ड हार्मोनिक नहीं है तो आपका जो मैग्नेटाइजिंग करंट होगा I am, ठीक है, वो आपका कैसा होगा, ऑलमोस्ट साइनोसोडल होगा। ऑलमोस्ट क्यों बोल रहा हूँ, और दूसरे हार्मोनिक तो प्रेजेंट है ना, उनकी वजह से आपकी जो वेवफॉर्म है, ठीक है, साइनोसोडल वेवफॉर्म वो डिस्टॉर्ट हो जाएगी। तो हमें एटलीस्ट ऐसा नहीं बोल सकते कि प्योर साइनोसोडल मिलेगी, ऑलमोस्ट साइनोसोडल मिलेगी, क्लियर है। सिंस कोई थर्ड हार्मोनिक नहीं है तो आपको मैग्नेटाइजिंग करंट की वेवफॉर्म साइनोसोडल मिल रही है ऑलमोस्ट, क्लियर है यहाँ तक। अब देखो मैंने आपको बताया था क्वेश्चन नंबर 206 में, अगर आपका I am, ठीक है, ये अगर आपका साइनोसोडल हो, साइनोसोइडल हो, ठीक है, और बी एच कर्व आपका कैसा होता है हमेशा, ठीक है, कुछ अगर मेंशन नहीं कर रखा तो बी एच कर्व हमेशा नॉन लीनियर ही होता है, ये आपको भी पता है, ठीक है, बी एच कर्व नॉन लीनियर होता है। अब देखो ये दोनों कंडीशंस होती है, तब मैंने आपको बताया था फ्लक्स आपका कैसा नेचर होगा, फ्लैट टॉप, ठीक है, फ्लक्स आपका होगा फ्लैट टॉप अगर ये कंडीशन होती है आपकी, और जो ई एम एफ होगा, ठीक है, ई एम एफ आपका होगा पीकी नेचर, ठीक है। ये सब चीज़ें मैंने क्वेश्चन नंबर 206 में समझाई है, तो आप वो जाके देख सकते हो। तो यानी कि इस क्वेश्चन में तो कोर फ्लक्स कैसा होगा, flat top with third harmonic, clear है चीज़। और देखो आगे वाला क्वेश्चन क्या है, विथ एस टू क्लोज, यानी एस टू को अगर क्लोज कर दे और एस वन को ओपन कर दे, तो जैसे ही क्लोज करोगे, ठीक है, तो सेकेंडरी क्या बन गया, एक डेल्टा बन गया, ठीक है। अब जैसे ही डेल्टा बना, अब इसने क्या पूछा है, the current in the delta winding, delta winding में पूछा है, यानी कि ये वाला करंट, ये करंट कौन सा होता है, फेज करंट होता है जो वाइंडिंग में फ्लो होता है। तो हमें पता है कि डेल्टा कनेक्शन में आपका जो फेज करंट है उसमें आपके हार्मोनिक प्रेजेंट होते हैं, ठीक है, थर्ड हार्मोनिक प्रेजेंट होते हैं ना, तो क्या होगा, simply only third harmonic, clear, यानी सी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। नहीं सिर्फ आप क्या करो, ये चीज़ भी अगर याद रख देते हो, ठीक है, और एक मेरा जो क्वेश्चन नंबर 206 है उसको देख लो, जिससे आपको ये चीज़ समझ में आ जाएगी, ठीक है। तो ये बस इतना कर लो, आपके हार्मोनिक्स के क्वेश्चन तो एटलीस्ट हो ही जाएंगे आपसे, ठीक है चीज़। The resistance and reactance of a hundred K V A eleven thousand four hundred volt delta star distribution transformer are zero point zero two and zero point zero seven per unit respectively.
The phase impedance of the transformer refer to the primary is, आपको क्या निकालना है, फेज इंपेडेंस, यानी कि ओम में निकालना है, ठीक है। हमें पर यूनिट में वैल्यू दे रखी है। अब हमें इतना पता है कि ट्रांसफार्मर में जो प्राइमरी और जो सेकेंडरी होती है, या फिर जो लो वोल्टेज साइड होती है और जो हाई वोल्टेज साइड होती है, उनमें जो पर यूनिट में वैल्यू होती है वो सेम रहती है। चीज़ क्लियर है आपकी? तो देखो अगर उसके अकॉर्डिंग चलते हैं तो हमें जो रेटिंग है एस, ये हमें दे दी हंड्रेड के वी ए, ठीक है। इसको अगर मैं एम वी ए में लिखूंगा तो कैसे लिखूंगा, simply zero point one M V A, ठीक है। सिंपल थाउजेंड से ऊपर मल्टीप्लाई करो और थाउजेंड से नीचे मल्टीप्लाई करो। और जो मेरे को वी वन वोल्टेज दिया है, ठीक है, प्राइमरी साइड, वो दे दिया इलेवन थाउजेंड। इसको मैं के वी में लिखूंगा तो इलेवन के वी, ये चीज़ क्लियर है, ठीक है। और जो वी टू है ये मेरे को दे दिया फोर हंड्रेड वोल्ट, ठीक है। यानी अगर के वी में लिखूँ तो ये ये मेरा होगा पॉइंट फोर के वी, ठीक है। ये दोनों आपके कौन सा वोल्टेज है, फेज वोल्टेज है, ठीक है ना, फेज वोल्टेज। क्या था क्लियर है आपका? अब देखो इसने बोल दिया जो रेजिस्टेंस है कि पर यूनिट वैल्यू हमें दे दी इसने ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो टू, ठीक है। और जो रिएक्टेंस है कि पर यूनिट वैल्यू हमें दे दी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो सेवन। यहाँ तो कोई डाउट नहीं। अब देखो सिंपल अगर पर यूनिट के बारे में बताऊँ मैं, देखो पर यूनिट का वैल्यू, पर यूनिट का मतलब होता है एक्चुअल वैल्यू, ठीक है, जो भी आपकी एक्चुअल वैल्यू है डिवाइडेड बाय आपकी बेस वैल्यू, ठीक है। अब ऐसा हम क्यों करते हैं, जैसे देखो आप जब ट्वेल्थ तक क्लास में पढ़ते थे, ठीक है, ट्वेल्थ तक आपकी जो स्टडी होती थी तो आपको जो भी नंबर दिए जाते थे वो सबको हंड्रेड में से दे दिए जाते थे। कि आपकी क्लास में कितने भी बच्चे हैं सबको सौ में से नंबर देते थे। तो एक हमने क्या कर दिया, बेस सेट कर दिया कि सौ नंबर के बेस पे हम सबको कंपेयर करेंगे कि इसको इतने परसेंट आए, इसको इतने परसेंट आए। तो एक कॉमन बेस पे सारी वैल्यू निकालते हैं हम ट्रांसफार्मर में, ठीक है। उसकी एक्चुअल वैल्यू हमें पता रहती है। जैसे एक्चुअल वैल्यू किसी रेजिस्टेंस की देख लो, ठीक है, रेजिस्टेंस की एक्चुअल वैल्यू ओम में होगी, तो हमने ओम में वो वैल्यू ले ली और एक कोई बेस वैल्यू डिसाइड कर ली हमने, तो उसके अकॉर्डिंग पर यूनिट में वैल्यू निकाल लेते हैं। ये चीज़ क्लियर है? तो देखो जब यहाँ पे हम आते हैं तो सिंपल अगर रेजिस्टेंस की बात करेंगे तो एक्चुअल वैल्यू ओम में होगी, ठीक है। और क्वेश्चन में इसने पूछी है कि हमें ओम में वैल्यू निकालनी है, यानी एक्चुअल वैल्यू निकालनी है, क्लियर है। तो देखो जो फॉर्मूले बनते हैं, ठीक है, डायरेक्ट बता देता हूँ। देखो अगर आप बेस वैल्यू की बात करते हो, ठीक है, बेस वैल्यू की, तो इसका फॉर्मूला होता है सिंपल, देखो के वी, ठीक है, इसका स्क्वायर डिवाइडेड बाय, ठीक है, M V A, M V A, clear है। अब आपको ये जानना है कि फॉर्मूले वगैरह कहाँ से आते हैं, तो मेरी ऑलरेडी एक वीडियो है पर यूनिट पर, ठीक है, वो आप देख सकते हो। देखो ये हमारा हो गया बेस वैल्यू के लिए ये फॉर्मूला, ठीक है। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पे जो वैल्यूज़ आप लिखते हो, ये सारी वैल्यू क्या होती है, पर फेज होती है।
ठीक है, ये सबसे ज़्यादा बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है, इसमें आप गलती कर लेते हो। ये सारी वैल्यू हमें पर फेज लिखनी होती है। ये चीज़ क्लियर है आपकी? बिकॉज ये जो एस इसने दिया ना, ये थ्री फेज का है, ये पर फेज का नहीं है। क्लियर है चीज़? तो देखो अगर मैं आपको निकालता हूँ आर एक्चुअल, ठीक है, ओ मतलब एक्चुअल की बात हो रही है, तो एक्चुअल की वैल्यू क्या होगी, per unit into base value. Simply क्या हो जाएगा, आर पर यूनिट इंटू जो भी मेरी बेस वैल्यू होगी, वही तो हो गया। तो देखो पर यूनिट मेरे को दिया है इसने 0.02, ठीक है, बेस वैल्यू सिंपली क्या हो जाएगा, के वी का स्क्वायर, ठीक है, डिवाइड बाय एम वी है, और ये जो फेज वोल्टेज दिया होता है ये हमेशा पर फेज दे रखा होता है। ये चीज़ क्लियर है आपकी? तो देखो पर फेज मेरे को दिया है 11 का स्क्वायर। अब आप सोच रहे हो कि मैंने 11 क्यों लिया, ठीक है, 0.4 क्यों नहीं ले रहा, तो यहाँ पे इसने बोला है कि रेफर टू प्राइमरी, यहाँ पे सेकेंडरी दिया होता तो क्या करता, 400 को लेता। क्लियर है चीज़? तो देखो के वी का स्क्वायर ले लिया मैंने, ठीक है। अब एम वी ए मेरे को लेना है पर फेज, ये क्या दिया, थ्री फेज के लिए दिया है, पर फेज के लिए क्या हो जाएगा, point one divided by three, यही तो होगा, ठीक है। तो अब सिंपली इसको सॉल्व करते हैं, तो ये आपको मिल जाएगा 72.6 ओम, ठीक है, तो यानी कि मेरा रेजिस्टेंस निकल गया, ठीक है। अब मेरे को निकालना है रिएक्टेंस, तो रिएक्टेंस यानी एक्स की एक्चुअल वैल्यू क्या हो जाएगी, जो भी एक्स की पर यूनिट वैल्यू है इंटू जो भी आपकी बेस वैल्यू है। क्लियर है चीज़? तो देखो पर यूनिट वैल्यू इसने मेरे को दे दी 0.07, ठीक है, मल्टीप्लाई बेस के लिए सिंपली क्या करेंगे, के वी का स्क्वायर, ठीक है, तो वोल्टेज कितना है 11, ये जो वोल्टेज है ये क्या है, पर फेज दे रखा है, ठीक है ना, इसलिए मैं यहाँ पे 11 लिख रहा हूँ सिर्फ, वरना 11 बाय थ्री करना पड़ता मेरे को। और यहाँ पे देखो ये हो जाएगा point one divided by three, ठीक है, इसको सिंपली सॉल्व करते हैं, ये आपको मिल जाएगा 254.1 ओम। तो ये मेरा आ गया रिएक्टेंस, ये एक्चुअल वैल्यू, ठीक है। अगर दोनों को एक साथ लिखना हो तो कोई प्रॉब्लम है नहीं, ठीक है। सिंपली जेड हो जाएगा हमारा 72.6 प्लस जे 254.1, ठीक है, और यूनिट हो जाएगी इनकी ओम। ये आपका हो जाएगा आंसर। क्लियर है, यानी डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर होगा। तो देखो अगर ये फॉर्मूला समझना है तो मेरी पर यूनिट वाली वीडियो देख सकते हो। अगर ये समझना है कि दोनों ही साइड आपका जो पर यूनिट में जो वैल्यू होती है वो सेम कैसे होती है, प्राइमरी में भी वही रहती है और सेकेंडरी में भी वही रहती है, तो इसके लिए भी मेरी एक वीडियो ऑलरेडी है, वो आप देख सकते हो। क्लियर है चीज़? देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं। Balance star connected load and purely resistive load is connected at the secondary of star delta transformer as shown in the figure. The line to line voltage rating of the transformer is 110 volt. ठीक है, यानी जो स्टार साइड है इस साइड तो हमें दे दिया 110 वोल्ट, ठीक है। देन क्या बोला है 220 वोल्ट आपकी सेकेंडरी साइड यानी कि डेल्टा में, सेकेंडरी वाइंडिंग डेल्टा में है ना, तो ये आपकी हो गई 220 वोल्ट, ठीक है। पूछा क्या इसने, इसने बोला कि आपका जो लोड है, लोड कौन सा, ये वाला, ठीक है। तो अगर प्राइमरी में रेफर करोगे तो आपकी जो इम्पेडेंस की वैल्यू होगी पर फेज यानी जेड की, ये वाली वैल्यू बताइए, ठीक है। तो देखो बेसिक पहले चीज़ें निकाल लेते हैं। जैसे देखो स्टार वाला कनेक्शन है, ठीक है, प्राइमरी में फेज वोल्टेज आपका कितना हो जाएगा, hundred and ten by root three, ठीक है, बिकॉज लाइन वोल्टेज कितना है हंड्रेड एंड टेन। सेकेंडरी में देखो मेरे को निकालना है करंट, ठीक है, ये वाला करंट निकालना है मेरे को आई टू लेट से। मैं कैसे निकालूंगा, पहले मेरे को पर फेज क्या पता होना चाहिए, वोल्टेज पता होना चाहिए, यानी कि फोर ओम के अक्रॉस वोल्टेज कितना होगा। देखो यहाँ पे जो फोर ओम ये स्टार लोड है, यहाँ पे वोल्टेज कितना टू ट्वेंटी वोल्ट आ रहा है, यानी लाइन वोल्टेज कितना हो गया टू ट्वेंटी। तो इस फोर ओम के अक्रॉस वोल्टेज कितना होगा, two twenty divided by root three. यहाँ तक क्लियर है। अब अगर मैं करंट निकालता हूँ आई टू, ठीक है, आई टू करंट कौन सा करंट होगा ये, ये आपका लाइन करंट होगा, ठीक है। ये कितना हो जाएगा देखो, सिंपल वोल्टेज डिवाइडेड बाय आपका जो भी रेजिस्टेंस है, तो वोल्टेज मेरा आया two twenty divided by root three, ठीक है, इंटू रेजिस्टेंस कितना फोर ओम, तो ये मेरे को कितना मिल जाएगा fifty five divided by root three. Clear है इतना, लाइन करंट निकल गया। अब मेरे को चाहिए फेज करंट। फेज करंट तो आपका डेल्टा में रिलेशन पता ही होगा फेज करंट वाला। तो देखो simple I two phase current मेरा क्या हो जाएगा, जो भी मेरा लाइन करंट है divided by root three, because delta में लाइन करंट क्या होता है root three times of phase current. तो यहाँ से मेरा आ गया fifty five divided by three ampere. ये चीज़ क्लियर है, मैंने फेज करंट निकाल दिया। अब देखो सिंपल हम क्या करते हैं, एम एम एफ बैलेंसिंग वाला कॉन्सेप्ट यूज करते हैं, एम एम एफ बैलेंसिंग। अब देखो एम एम एफ बैलेंसिंग में क्या होता है, यानी फ्लक्स आपका क्या रहता है, सेम रहता है, ठीक है, कांस्टेंट रहता है ना flux, N one I one equals to N two I two, ये चीज़ क्लियर है। अब देखो सिंपल एन वन, यानी अगर आपको पता है, ठीक है, बिकॉज जो N one by N two होता है, N one by N two ये किसके इक्वल होता है आपका V one by V two के। तो यहाँ से आप सिंपल रिलेट कर सकते हो कि एन वन क्या है वी वन के इक्वल और एन टू आपका क्या है वी टू के इक्वल, ठीक है, ऐसे रिलेट कर सकते हो। तो देखो, और मैंने ये भी बता रखा है आपको कि जो टर्न्स रेशियो होते हैं वो हमेशा फेज वोल्टेज के बीच में होते हैं, ठीक है। तो यहाँ से एन वन की जगह क्या, एन वन में क्या लिखूंगा मैं, वी वन, और वी वन भी कौन सा, फेज वोल्टेज। तो प्राइमरी में मेरा फेज वोल्टेज कितना है hundred and ten divided by root three, ठीक है, इन टू आई वन मेरे को नहीं पता, ठीक है, इक्वल्स टू एन टू मेरा कितना है, सिंपल जो सेकेंडरी में फेज वोल्टेज है वही, तो वो टू ट्वेंटी है phase voltage into I two current मैंने निकाल दिया fifty five divided by three, तो यहाँ से मैं आई वन करंट निकाल सकता हूँ, ठीक है। तो आई वन मेरा यहाँ से आ जाएगा simple hundred and ten divided by root three ampere. Clear है। अब देखो मैंने आई वन करंट नहीं निकाला, ये आपको डाउट हो रहा होगा, ये मेरा आई वन करंट है। अब देखो मेरे को आई वन करंट पता है और मेरे को वोल्टेज पता है, तो मैं यहाँ का इम्पेडेंस नहीं बता सकता क्या, इजी तो है, ठीक है। देयरफॉर इम्पेडेंस, इम्पेडेंस क्या हो जाएगा, सिंपल पर फेज वाला जो भी फेज वोल्टेज है पर फेज वोल्टेज, ठीक है, यानी फेज वोल्टेज प्राइमरी साइड में डिवाइडेड बाय जो भी फेज करंट है प्राइमरी साइड में, ठीक है। तो स्टार में तो phase current line current same ही रहता है, तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो वोल्टेज आपका हो गया देखो hundred and ten divided by root three ठीक है। लाइन करंट हो गया मेरा hundred and ten divided by root three, तो रूट थ्री ऊपर चला गया, तो यहाँ से मेरे को जेड की क्या वैल्यू मिल गई, वन ओम, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो गया, डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। क्लियर चीज़। तो देखो ये तो आपका एक मेथड हो गया, ठीक है। ऐसे बहुत सारे मेथड्स हैं, उनसे आप कर सकते हो सॉल्व क्वेश्चंस को। अब देखो एक और मेथड से मैं आपको करवाता हूँ। देखो सेम क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखो हमें ये पता है ट्रांसफार्मर में एक कॉन्सेप्ट पता है हमें कि पावर हमेशा सेम रहती है, ठीक है, पावर विल रिमेन सेम, यानी कि ये जो आपका लोड है, ठीक है, ये लोड जितनी भी पावर कंज्यूम करेगा, ठीक है, अभी सेकेंडरी में कनेक्टेड है, कुछ ना कुछ पावर कंज्यूम करेगा ये लोड। अब इसी लोड को अगर मैं यहाँ पे सेकेंडरी में कनेक्ट कर लेता हूँ, सॉरी प्राइमरी में कनेक्ट कर लेता हूँ, जैसे यहाँ पे ये मैंने ऐसे कुछ कनेक्ट कर लिया, ठीक है, ये मैंने प्राइमरी में कनेक्ट कर लिया, क्लियर है चीज़। अब देखो अब ये जो लोड मैंने कनेक्ट किया ना, ये क्या करेगा, सेम पावर क्या करेगा, कंज्यूम करेगा। जितनी यहाँ पे ये सेकेंडरी में कनेक्ट कर रहा था ना, कंज्यूम कर रहा था ना सेकेंडरी में जब कनेक्टेड था, उतनी की उतनी ये जब प्राइमरी में कनेक्ट करोगे इसको तब कंज्यूम करेगा, ठीक है। तो अब इस केस में इसका इंपेडेंस हमें नहीं पता कितना होगा, ठीक है, ये हमें निकालना है, क्लियर। तो अब हमें इतना कॉन्सेप्ट पता है कि पावर सेम कंज्यूम करेगा। तो देखो पहले हम देखते हैं कि सेकेंडरी में पावर कितनी कंज्यूम कर रहा है ये। देखो power consume power consume per phase, यानी एक आपका जो ये फोर ओम का रेजिस्टेंस है ये कितनी पावर कंज्यूम कर रहा है ये देख रहे हैं हम, ठीक है। तो सिंपल कैसे निकालेंगे, जो भी उस रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज है उसका स्क्वायर डिवाइडेड बाय आपका रेजिस्टेंस, बिकॉज देखो यहाँ पे कॉस फाई तो आने वाला नहीं है, बिकॉज यहाँ पे क्या रेजिस्टिव लोड है, ठीक है, तो पावर फैक्टर की तो कोई बात ही नहीं होती। तो यहाँ पे देखो वोल्टेज फेज वोल्टेज कितना आया था यहाँ पे हमने two twenty divided by root three, ठीक है, सिंपल है, फेज वोल्टेज कुछ प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है, यहाँ पे, बिकॉज देखो यहाँ पे लाइन वोल्टेज कितना है, टू ट्वेंटी वोल्ट है, और फोर ओम के अक्रॉस वोल्टेज कितना होगा, two twenty divided by root three, ठीक है। लास्ट को लास्ट जो मेथड बताया उसमें बताया था मैंने ये चीज़। रेजिस्टेंस कितना है, फोर ओम, यहाँ पे इसका स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमें मिल गई पावर आपकी कंज्यूम जो हुई ट्वेल्व थाउजेंड हंड्रेड, ठीक है, डिवाइडेड बाय आपका थ्री, ठीक है, ये आपका क्या हो गया वॉट. यहाँ तक आपका क्लियर है। अब देखो हमारी पावर निकल गई, ये जो फोर ओम कंज्यूम कर रहा है, ये चीज़ क्लियर है। अब सेम लोड को मैंने यहाँ पे कनेक्ट कर लिया तो ये भी क्या करेगा, सेम पावर कंज्यूम करेगा, ये हमें पता है कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो therefore power consume in primary, तो देखो पावर कंज्यूम प्राइमरी में क्या हो जाएगी, सिंपल फेज वोल्टेज का स्क्वायर, ठीक है, डिवाइडेड बाय जेड, यानी आपने जो इंपेडेंस कनेक्ट किया है इस पर इसके अक्रॉस वोल्टेज कितना है वो वाला वोल्टेज, ठीक है, डिवाइडेड बाय जेड। यहाँ तक क्लियर है। अब हमें पता है कि लाइन वोल्टेज तो है हंड्रेड वन वोल्ट, तो यहाँ पे जो वोल्टेज होगा इस फेज वोल्टेज में, ये तो कितना होगा hundred and ten divided by root three, ठीक है। ये तो बेसिक है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी इसमें। तो ये किसके इक्वल होगी आपकी, जो सेकेंडरी में इसने लोड पावर कंज्यूम की थी, यानी कि, ठीक है, ये आपकी हो गई सेकेंडरी वाली पावर, क्लियर है। तो वोल्टेज की वैल्यू रखता हूँ hundred and ten divided by root three, ठीक है, इसका whole square divided by Z, जिसकी वैल्यू हमें निकालनी है, ये आपका हो गया twelve thousand eleven one hundred divided by three. तो सॉल्व करेंगे तो आपकी जेड की वैल्यू आएगी वन ओम, ठीक है। तो देखो एक बार हमने किया एम एम एफ बैलेंसिंग से, एक बार किया हमने पावर वाले कॉन्सेप्ट से, क्योंकि हमें पता है पावर क्या रहती है, सेम रहती है, तो डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। ऐसे आप देखो रेफर्ड पैरामीटर से कर सकते हो, पर यूनिट वाले कॉन्सेप्ट से कर सकते हो, ठीक है, जो आपको बेटर सूट करे उससे आप करिए। क्लियर है चीज़? तो देखो अगला क्वेश्चन देखते हैं। एक्चुअली ये क्वेश्चन आपका सेम क्वेश्चन है, ठीक है, इसका आंसर क्या था, डी ऑप्शन था। ये कौन सा क्वेश्चन था आपका 223, ठीक है, दोनों क्वेश्चन सेम है, आपका आंसर क्या आएगा, डी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखते हैं। If a 250 MVA 11, ठीक है, slash 400 kilo volt three phase power transformer has leakage reactance of 0.05 per unit on the base value या फिर base of 250 MVA and primary voltage 11 kVA, then the actual leakage reactance of the transformer referred to secondary side is, ठीक है, सेकेंडरी साइड क्या रेफर्ड करने के बाद क्या होता है वो बताना है, ठीक है जी। तो देखो पहले जो जो डेटा दे रखा है मैं एक बार वो लिख लेता हूँ, ठीक है। जो रेटिंग इसने दी है, रेटिंग क्या दी है इसने, 250 MVA, ठीक है, और जो इसने एक्स पर यूनिट दिया है यानी जो लीकेज रिएक्टेंस दिया है, ठीक है, ये मैं इसने दे दिया 0.05, यहाँ तक क्लियर है आपका। अब देखो जो वोल्टेज दे रखे वो भी लिख लेता हूँ मैं, ठीक है। प्राइमरी साइड में वी वन कितना है आपका 11 के वी, ठीक है, और जो वी टू वोल्टेज है ये आपका कितना है 400 के वी। यहाँ तक आपका क्लियर है। अब देखो हमें इसने बोला है कि क्या निकालना है, एक्स ओम में, यानी जो लीकेज रिएक्टेंस है वो ओम में कितना होगा ये निकालना है, ठीक है। तो देखो पहले हम पर यूनिट का फॉर्मूला लिखते हैं, ठीक है। तो एक्स पर यूनिट का फॉर्मूला क्या होता है, एक्स इन ओम, ठीक है, इंटू जो भी आपकी एम वी ए रेटिंग है, ठीक है, डिवाइडेड बाय जो भी आपका वोल्टेज है उसका स्क्वायर। यहाँ तक क्लियर है। अब देखो जो एम वी और के वी है दोनों को या तो पर फेज में लो या फिर दोनों को ही थ्री फेज में लो, ये चीज़ क्लियर है। तो देखो यहाँ से अगर मेरे को एक्स ओम निकालना है, एक्स इन ओम, तो कितना हो जाएगा एक्स इन पर यूनिट, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय के वी का स्क्वायर। तो यहाँ से देखो एक्स इन ओम कितना आ जाएगा, X in ohm equals to, ठीक है, पर यूनिट कितना आपका, ये दे दिया 0.05, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय के वी कितना आपका 400, 400 का स्क्वायर, ठीक है, बिकॉज क्या बोला इसने, रेफर टू सेकेंडरी साइड, और सेकेंडरी वोल्टेज कितना है 400 के वी, ठीक है, तो 400 का square divided by 250 M V A, ठीक है। तो सॉल्व करेंगे ये आपको मिल जाएगा 32 ओम, ठीक है। तो आपका डी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर है यहाँ पे। और three phase transformer has rating of 20 M V A, ठीक है, 220 के वी स्टार और 33 K V delta with leakage reactance 12%। The transformer reactance in ohm referred to each phase of the low voltage delta connected star, delta connected side, ठीक है। तो देखो इन प्राइमरी आपकी है स्टार में, ये आपका स्टार हो गया, सेकेंडरी हमारी है डेल्टा में, क्लियर है। तो देखो जो प्राइमरी है, स्टार है, स्टार में इसने वोल्टेज दे दिया 220 केवी, ठीक है, और जो डेल्टा है इसमें इसने दे दिया 33 केवी। अब इसने बोला है कि जो आपका एक्स पर यूनिट है ये कितना दिया ट्वेल्व परसेंट, ट्वेल्व परसेंट यानी जीरो पॉइंट वन टू। क्लियर है यहाँ तक? अब पूछा है कि इसकी ओम में वैल्यू कितनी होगी। सिंपल फार्मूला हमें पता है कि X in ohm equals to क्या हो जाएगा, देखो एक्स जो भी पर यूनिट में वैल्यू है इंटू के वी का स्क्वायर, ठीक है, जो भी आपका वोल्टेज है के वी का स्क्वायर डिवाइडेड बाय आपका एम वी है। क्लियर है? और मैंने बता रखा है कि के वी और जो एम वी है ये क्या लेंगे आप, दोनों को या तो पर फेज में लीजिए या फिर दोनों को ही थ्री फेज के लिए लीजिए। क्लियर चीज़? तो यहाँ से देखो एक्स ओम क्या हो जाएगा, X in ohm equals to per unit की वैल्यू जीरो पॉइंट वन टू, ठीक है, इंटू के वी कितना हो जाएगा, देखो डेल्टा साइड है ना, इसने क्या बोला देखो low voltage delta connected, low voltage आपका क्या है थर्टी थ्री के वी, यानी यहाँ पे बात हो रही है, ठीक है। तो यहाँ पे सिंपल थर्टी थ्री के वी का मतलब क्या समझते हो कि यहाँ पे ये वोल्टेज कितना है थर्टी थ्री के वी। तो यहाँ से समझ सकते हो कि डेल्टा में तो वैसे ही लाइन वोल्टेज और फेज वोल्टेज सेम रहता है, ये आपका एक फेज को रिप्रेजेंट करता है, ठीक है। तो पर फेज वोल्टेज आपका कितना है थर्टी थ्री के वी, तो पर फेज के लिए क्या हो गया थर्टी थ्री के वी, ठीक है, इसका स्क्वायर हो गया डिवाइडेड बाय एम वी ए कितना है three phase, three phase M V A दे रखा है, ठीक है, ट्वेंटी, तो सिंगल फेज के लिए निकालना पड़ेगा ट्वेंटी डिवाइडेड बाय थ्री। क्लियर है? तो यहाँ से जो हमारा रिएक्टेंस आया लीकेज रिएक्टेंस ओम में, ये कितना हो जाएगा आपका नाइनटीन पॉइंट सिक्स ओम। क्लियर है? ये आपको हो जाएगा आंसर। अब देखो अगर मैं आपको पूछ लेता कि आप लीकेज रिएक्टेंस बताइए टू ट्वेंटी वोल्ट की साइड, या फिर बोल देता हाई वोल्टेज साइड, ठीक है, तो हाई वोल्टेज साइड कैसे निकालते हैं, सिंपल देखो एक्स इन ओम, ठीक है, इक्वल्स टू पहले लीकेज रिएक्टेंस लिखते हैं यानी जीरो पॉइंट वन टू, ठीक है, देन क्या लिखते हैं फेज वोल्टेज का स्क्वायर, फेज वोल्टेज भी कौन सा पर फेज वाला, तो यहाँ पे पहले फेज वोल्टेज बताइए कितना होगा, ये फेज वोल्टेज ही तो होगा, ये आपका हो गया two twenty divided by root three. Clear है? तो फेज वोल्टेज हमें मिल गया two twenty divided by root three, ठीक है, ये हो गया इसका square divided by M V A कितना हो जाएगा ट्वेंटी डिवाइड बाय थ्री, ठीक है। तो यहाँ से जो एक्स ओम आएगा ये किस वैल्यू आएगी, ये ये आपकी तब आएगी जब आप इसको रेफर कर रहे हो स्टार साइड में, ठीक है, जब रेफर करोगे स्टार साइड में तब आपको ये वैल्यू मिलेगी, ठीक है। बस आपको इतनी चीज़ पता रहनी चाहिए कि जो केवी और एमवी है आइदर इन दोनों को पर फेज में लो, ठीक है, या फिर क्या लोगे दोनों की थ्री फेज में लो, ये चीज़ क्लियर है। तो यहाँ पे देखो ये वैल्यू कितनी हो जाएगी आपकी टू फोर्टी ओम। क्लियर है, ये आपको हो जाएगा अगर आपको स्टार साइड में रेफर करने को बोले, फिलहाल इसमें क्या बोले था डेल्टा साइड में, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा बी ऑप्शन आपका correct answer. A three phase alternator is connected to a delta delta transformer. The hysteresis and eddy current loss of the transformer are respectively, ठीक है, दे रखे एडी करंट लॉस और हिस्टेरेसिस लॉस। तो देखो पहला कौन सा इसका हिस्टेरेसिस यानी पी एच ये हमें दे दिया इसने थ्री हंड्रेड वॉट, ठीक है। और जो एडी करंट लॉस है पी ई, ये इसने हमें दे दिया फोर हंड्रेड वॉट, क्लियर है। फिर बोला if the speed of the alternator is reduce by ten percent, ten percent speed आप रिड्यूस कर रहे हो, then the hysteresis and eddy current loss of the transformer will be respectively, यानी इनमें क्या फ़र्क पड़ेगा ये पूछा है, ठीक है। तो देखो स्पीड वाला हमें सिंपल रिलेशन पता है, क्या होता है स्पीड अल्टरनेटर की, one twenty F divided by P, ठीक है। तो हमें ये पता है कि स्पीड होती है वो फ्रीक्वेंसी पे डायरेक्ट रिलेशन में होती है, बिकॉज देखो आपकी नंबर ऑफ पोल्स तो फिक्स है, इनमें तो कोई चेंज होगा नहीं, ठीक है। एक बार आपने मशीन बना ली वो तो चेंज होने ना। तो देखो अगर स्पीड को आप टेन परसेंट डिक्रीज कर रहे हो, ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी भी क्या होगी, टेन परसेंट डिक्रीज होगी। यानी इस क्वेश्चन में क्या पता चला हमें कि आपकी जो फ्रीक्वेंसी है ये क्या हो रही है, टेन परसेंट रिड्यूस हो रही है। यहाँ तक आपका क्लियर है कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो इस क्वेश्चन में टेन परसेंट अगर फ्रीक्वेंसी डिक्रीज हो रही है तो अब ये बताइए जो पहले हमें लॉसेस दिए थे इनमें क्या फ़र्क पड़ेगा ये बताइए, ठीक है, ये पूछा है। तो देखो जो हिस्टेरेसिस लॉस होता है, ठीक है, उसका सिंपल क्या होता है, फ्रीक्वेंसी से डायरेक्ट रिलेशन होता है। और जो एडी करंट लॉस होता है इसका रिलेशन क्या होता है, फ्रीक्वेंसी के स्क्वायर के प्रोपोर्शनल होता है। ये बेसिक रिलेशन है, स्टार्टिंग में बताते हुए आ रहा हूँ, ठीक है, ये सारी चीज़ें। तो देखो इसने बोला टेन परसेंट क्या कर रहे हैं, रिड्यूस कर रहे हैं, तो शॉर्टकट मैंने सब समझा रखा है आपको परसेंटेज वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो देखो सिंपल एन की वैल्यू क्या हो जाएगी, N equals to one plus minus जो भी परसेंटेज आपको गिवन है, ठीक है। प्लस कब लेंगे, जब आपका परसेंटेज इंक्रीज हो रहा है, जब आपका डिक्रीज हो रहा है तो माइनस लेंगे। तो यहाँ से एन की वैल्यू कितनी आएगी, देखो वन, सिंस इसने बोला टेन परसेंट डिक्रीज तो माइनस होगा पॉइंट वन, तो एन की वैल्यू हमें मिल गई जीरो पॉइंट नाइन, ठीक है। तो यहाँ से देखो हिस्टेरेसिस लॉस क्या हो जाएंगे, ये फ्रीक्वेंसी के देखो एफ की पावर वन है, ठीक है, यहाँ पे, तो ये आपका हो गया एन इंटू जो भी हिस्टेरेसिस लॉस पहले दे रखे थे, तो इसको डैश लिख लेते हैं। वैसे आपके देखो एडी करंट क्या हो जाएंगे, पी ई डैश लिख लेते हैं, ये आपको हो जाएगा N square into eddy current loss, ठीक है, बिकॉज यहाँ पे यह क्या है, स्क्वायर रिलेशन है, तो सिंपल वैल्यूज रखते हैं, P S dash equal to zero point nine, ठीक है, इंटू हिस्टेरेसिस लॉस कितने दे रखे, थ्री हंड्रेड, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा देखो, यानी अगर टेन परसेंट आप स्पीड को रिड्यूस करते हो तो आपके हिस्टेरेसिस लॉस लॉस हो जाएंगे टू सेवेंटी वॉट, ठीक है। और जो एडी करंट लॉस है ये आपके हो जाएंगे जीरो पॉइंट नाइन का स्क्वायर इंटू फोर हंड्रेड, ठीक है, तो ये आपको मिल जाएगा थ्री ट्वेंटी फोर वॉट, ठीक है। तो ये आपके लॉसेस निकल गए जब आप स्पीड को टेन परसेंट डिक्रीज कर रहे हो, ठीक है। अब देखो, या फिर अगर आपको ये चीज़ समझ में नहीं आई, ठीक है, ये इतनी चीज़ें समझ में नहीं आई, तो देखो दूसरा लंबा प्रोसेस है, ठीक है, उससे भी आंसर आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। पर देखो स्पीड को अगर आप टेन परसेंट रिड्यूस करते हो, ठीक है, कितनी, टेन परसेंट, तो हमें पता चला कि फ्रीक्वेंसी भी क्या हो रही है, टेन परसेंट रिड्यूस हो रही है। अब सिंस हिस्टेरेसिस लॉस फ्रीक्वेंसी के डायरेक्ट रिलेशन में, तो अगर फ्रीक्वेंसी टेन परसेंट रिड्यूस हो रही है तो हिस्टेरेसिस लॉस भी क्या होंगे, टेन परसेंट रिड्यूस हो जाएंगे। इनिशियली कितने थे, थ्री हंड्रेड वॉट, तो इसका टेन परसेंट निकालो, टेन डिवाइडेड बाई हंड्रेड यानी कि थर्टी वॉट आ गया।
ठीक है, यानी थर्टी वॉट क्या हो जाएंगे, रिड्यूस हो जाएंगे। तो अभी जो एक्चुअल में नए हुए, ठीक है, नया हिस्टेरिसिस लॉस कितना हो जाएगा, थ्री हंड्रेड माइनस थर्टी, यानी कि टू सेवेंटी वॉट। क्लियर है चीज़? तो देखो निकालने के तरीके बहुत हैं आपको, लेकिन ये पता होना चाहिए कि सबसे ईजी कैसे निकलेगा और सबसे फास्ट किस में निकलेगा, ठीक है। तो ये जो कॉन्सेप्ट है परसेंटेज वाला, ठीक है, ये एक तरह से ट्रिक ही हो गई, ये मैं ऑलरेडी आपको समझा चुका, ठीक है, क्वेश्चंस में। तो बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर हो गया यहाँ पे। A three phase delta star transformer is supplied at six thousand volt on the delta connected side, यानी आपका देखो प्राइमरी इसने बोला डेल्टा है, तो ये हमारी हो गई डेल्टा, ठीक है, कुछ इस टाइप की होगी आपकी डेल्टा। और इसने क्या बोला, वोल्टेज कितना आपका सिक्स थाउजेंड वोल्ट, तो यानी कि ये वाला वोल्टेज आपका हो गया सिक्स थाउजेंड वोल्ट, ठीक है, ये हो गया आपका सिक्स थाउजेंड वोल्ट। सेकेंड इसने बोला है कि आपकी ये स्टार में, ठीक है, तो स्टार बना लेते हैं, ये आपका हो गया स्टार वाली सेकेंडरी, ठीक है। और सेकेंडरी में इसने वोल्टेज दे रखा है हमें कितना, फोर हंड्रेड एंड फिफ्टीन वोल्ट, ठीक है, ये आपका हो गया फोर हंड्रेड एंड फिफ्टीन वोल्ट। यहाँ तक क्लियर है आपका। अब देखो हमें बोला है कि टर्न्स रेशियो बताइए, यानी टर्न्स रेशियो हमें निकालना है, क्लियर है इतना। अब देखो सेकेंडरी साइड में आपका फेज वोल्टेज बताइए, ठीक है। अभी देखो मैं आगे का डेटा नहीं पढ़ रहा, ठीक है, अभी फिलहाल मैं सिंपल इतना सा बता रहा हूँ। देखो अगर फेज वोल्टेज निकालते हैं तो हमारा आता है four hundred fifteen divided by root three, कोई प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए यहाँ तक तो आपको, ठीक है। प्राइमरी में फेज वोल्टेज कितना है, सिक्स थाउजेंड वोल्ट। टर्न्स रेशियो मैंने बता रखा है हमेशा फेज वोल्टेज के बीच में डिफाइन होता है, तो सिंपल क्या हो जाएगा, six thousand divided by four hundred fifteen divided by root three, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे, ये आपको मिलेगा ट्वेंटी फाइव, ठीक है, ट्वेंटी फाइव पॉइंट जीरो फोर मिलेगा, तो इसको आप लिख सकते हो ट्वेंटी फाइव, क्लियर है। तो इसके सबसे क्लोज ऑप्शन कौन सा है आपका, बी वाला, ठीक है, ट्वेंटी फोर है ना, तो बी ऑप्शन यहाँ से करेक्ट हो गया। एक तो आप ऐसे क्वेश्चन कर सकते हो, ठीक है। अब देखो एक्चुअल में ये क्वेश्चन होगा कैसे वो समझो। इसने हमें दे रखा है कि आपका जो पावर फैक्टर है, यानी जो कॉस फाई है कितना दिया इसने, जीरो पॉइंट एट, ठीक है। और इसने देखो क्या दे रखा है, रेजिस्टेंस यानी आर पी यू, ठीक है, रिएक्टेंस दे रखा है ना पर यूनिट में, कितना दे रखा है वन परसेंट, यानी कि जीरो पॉइंट जीरो वन, ठीक है। और जो एक्स पर यूनिट है, ठीक है, ये कितना दे दिया हमें फाइव परसेंट, यानी जीरो पॉइंट जीरो फाइव। यहाँ तक आपका क्लियर है कॉन्सेप्ट। कॉस फाई हमें ये दिया है पॉइंट एट, तो जरा मेरे को बताइए साइन फाई क्या होगा, ठीक है, ऑलरेडी मैंने बता रखा है, ये वैल्यू आपको याद होनी चाहिए। अगर कॉस फाई पॉइंट एट होता है तो साइन फाई क्या होता है, पॉइंट सिक्स, ठीक है। तो यहाँ से अब देखो मैं वोल्टेज रेगुलेशन निकालता हूँ, वोल्टेज रेगुलेशन, तो सिंपल आपको देखो क्वेश्चन में बोला है लैगिंग, तो लैगिंग के लिए मैंने फॉर्मूला बता रखा है R per unit cos phi, ठीक है, plus X per unit sine phi, ठीक है, सिंपल फॉर्मूला होता है। सारी वैल्यू मैंने लिखवा दी, वोल्टेज रेगुलेशन निकालेंगे यहाँ से, ठीक है, तो ये हमें मिलेगा जीरो पॉइंट जीरो थ्री एट, ठीक है। अब देखो वोल्टेज रेगुलेशन निकल गया। अब किसी को डाउट होगा वोल्टेज रेगुलेशन क्यों निकाल रहे हैं, ठीक है, वोल्टेज रेगुलेशन होता क्या है। देखो सिंपल, एकदम सिंपल चीज़ें मैं समझाता हूँ। देखो ये आपके दो वायर है, यहाँ से आप इनपुट दे रहे हो हंड्रेड वोल्ट, ठीक है, बट आप जब ने आउटपुट चेक किया तो आपको आउटपुट में एटी वोल्ट ही मिला। फिर आप सोच रहे हो कि हमने दिया तो था हंड्रेड वोल्ट, लेकिन आउटपुट में हमें सिर्फ एटी वोल्ट मिला, ठीक है। तो आप समझ गए कि आपका जो वायर है, इस वायर में ट्वेंटी वोल्ट आपका क्या हो गया, ड्रॉप हो गया, समझ गए। तो यहाँ से क्या समझे कि वोल्टेज रेगुलेशन क्या आपका ट्वेंटी परसेंट है, ठीक है। वोल्टेज रेगुलेशन कितना है इसके लिए, ट्वेंटी परसेंट है, यानी कि इनपुट का ट्वेंटी परसेंट आपका क्या हो रहा है, ड्रॉप हो रहा है। तो अब अगर मेरे को वोल्टेज ड्रॉप निकालना है इस पर्टिकुलर क्वेश्चन के लिए, तो वोल्टेज ड्रॉप क्या हो जाएगा, जो भी मेरा वोल्टेज रेगुलेशन है कितना जीरो पॉइंट जीरो थ्री एट, ठीक है, मल्टीप्लाई कर दूंगा बाकी मेरे इनपुट वोल्टेज से, ठीक है। तो इनपुट वोल्टेज यहाँ पे मेरा क्या है ऐसे चार सौ पंद्रह, क्लियर है। तो इसे मल्टीप्लाई करेंगे चार सौ पंद्रह, ठीक है, तो ये मेरा कितना आएगा आपका fifteen point seven seven volt, ठीक है। तो इतना मेरा वोल्टेज क्या हो रहा है, ड्रॉप हो रहा है। इसका मतलब क्या समझ रहे हो, अब मैंने यहीं पे क्यों निकाला, बिकॉज सेकेंडरी साइड है, सेकेंडरी साइड में तो आपका लोड कनेक्टेड है, ठीक है, वहीं पे तो सारी चीज़ होगी, ये चीज़ क्लियर है। तो देखो ये जो चार सौ पंद्रह वोल्ट है ना, इसका मतलब क्या, देखो यहाँ पे कहीं पे मेरा इस वायर में कहीं पे वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है कितना, fifteen point seven seven volt, क्या क्लियर है आपका। अब मैंने ये जो फेज वोल्टेज निकाला, ठीक है, यहाँ पे जो फेज वोल्टेज निकाला ये किसके अकॉर्डिंग निकाला, इस चार सौ पंद्रह के अकॉर्डिंग निकाला ना। बट अगर मैं अब कैलकुलेट करता हूँ, यानी अब अगर मैं ऐसे यहाँ पे कैलकुलेट करता हूँ, ठीक है, यहाँ से लेके यहाँ तक ये वाला पूरा वोल्टेज कैलकुलेट करूँगा तो कितना आएगा, चार सौ पंद्रह प्लस पंद्रह पॉइंट सात सात, यही होगा ना, ठीक है। तो इनको ऐड करूँगा तो कितना आएगा मेरे पास, चार सौ तीस पॉइंट सात सात, क्लियर है ये चीज़, ठीक है। अब अगर मैं फेज वोल्टेज निकालता हूँ तो अब मेरा फेज वोल्टेज कितना होगा, चार सौ तीस divide by seven seven divided by ये आपका हो जाएगा रूट थ्री, ये चीज़ क्लियर है। अब मेरे को ये फेज वोल्टेज मिल गया सेकेंडरी साइड में, प्राइमरी में तो सिक्स थाउजेंड ही है, ठीक है। अभी अगर मैं टर्न्स रेशियो निकालता हूँ तो देखो टर्न्स रेशियो क्या आ जाएगा, सिक्स थाउजेंड डिवाइडेड बाय आपका ये हो जाएगा देखो फोर थर्टी पॉइंट सेवन सेवन, ठीक है, डिवाइडेड बाय रूट थ्री, तो ये आपको मिल जाएगा ट्वेंटी फोर पॉइंट वन टू, यानी आपके टर्न्स रेशियो कितने आ गए ट्वेंटी फोर, ठीक है, बी ऑप्शन आपका करेक्ट आंसर। तो वोल्टेज रेगुलेशन से बस यही चीज़ आपको समझनी थी कि कैसे करते हैं, ठीक है। बाकी आप डायरेक्ट भी कर लेते हैं और आपका जो वोल्टेज रेगुलेशन है वो बहुत कम आया है, ठीक है, बहुत कम आया है और ऑप्शन भी आपके बहुत दूर दूर थे, तो उस हिसाब से हम कह सकते थे कि आपका आंसर इसके क्लोज ही होगा, इसलिए ट्वेंटी फोर पे हमने टिक कर दिया, ठीक है। बट एक्चुअल में कैसे होगा वो भी मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया, क्लियर है। तो आज के लिए बस इतना ही करेंगे, बाकी क्वेश्चन हम अगली वीडियो में करेंगे। Thank you very much.